हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है विजय और आज हम बात करेंगे कि कैसे आप किसी नोड को डिलीट कर सकते हैं AVL tree में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर देखिए हमारे पास एक AVL tree हम पहले बनाएंगे, ठीक है। तो आपका रिवीजन भी हो जाएगा कि AVL tree कैसे क्रिएट करते हैं, ठीक है। जो डाउट होंगे क्लियर हो जाएंगे आपके, और फिर हम इसमें डिलीशन भी परफॉर्म करेंगे। तो ये हमारा AVL tree है। तो आपको पता है AVL tree में सबसे पहले क्या करते हैं हम लोग, सबसे पहले हम आ जाएगा फिफ्टीन नोड, ठीक है। फिफ्टीन के बाद देखिए ट्वेंटी आ रहा है, ट्वेंटी तो इसके राइट में आ जाएगा, ये इससे बड़ा है, ठीक है। फिर आ जाएगा आपका नाइन जो कि इससे छोटा है, तो नाइन यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है। फिर यहाँ पर आ जाएगा आपका एट, ठीक है, एट आ जाएगा इसके लेफ्ट में, ठीक है। अभी तक देखिए बैलेंसिंग कैसे हो रही है, यहाँ पर अगर इसकी बैलेंसिंग फैक्टर देखें तो यहाँ पर जीरो है, ठीक है, यहाँ पर आपका वन है और यहाँ पर आपका कितना है, ये वन टू इसकी हाइट हो गई, टू में से वन गया तो यहाँ पर वन बचा और इसकी हाइट जीरो है। तो अभी हमारा बैलेंसिंग फैक्टर सही है हमारा, ठीक है, अभी कोई प्रॉब्लम नहीं हो रही है। तो यहाँ पर एक और वैल्यू ऐड करेंगे हम, एट वैल्यू ऐड कर दी, सिक्सटीन वैल्यू ऐड करेंगे, सिक्सटीन वैल्यू इसके राइट में आएगी, ट्वेंटी के लेफ्ट में आएगी, ठीक है। तो सिक्सटीन वैल्यू आ जाएगी आपकी यहाँ पर, ठीक हो गया। अभी देखिए इसकी बैलेंसिंग जीरो है, इसकी बैलेंसिंग वन है और इसकी बैलेंसिंग क्या है, जीरो है, क्योंकि यहाँ पर वन टू और यहाँ पर वन टू है, इसकी भी आप वन है और इसकी आपकी क्या है, जीरो है। तो अभी भी बैलेंसिंग सही है हमारी, ठीक है। और ये क्वेश्चन मैंने अपने मन से लिया है, तो हो सकता है कि ईजी बन जाए हमारा AVL tree बनाना आसान हो, लेकिन कोई बात नहीं, डिलीशन सीखना है यहाँ पर इंपॉर्टेंट। थर्टी टू को ऐड कर रहे हैं तो थर्टी टू कहाँ पर ऐड होगा, ट्वेंटी के राइट में, तो यहाँ पर आ जाएगा थर्टी टू, ठीक है। और फिर आपका फाइव होगा, यहाँ पर भी इससे भी कोई बैलेंसिंग में फ़र्क नहीं पड़ेगा आपका, यहाँ पर इसकी बैलेंसिंग जीरो हो जाएगी, इसकी तो है ही जीरो, ठीक है। और यहाँ पर देखिए फिर फाइव ऐड करना है मेरे को, जो फाइव आएगा वो नाइन के लेफ्ट में और एट के लेफ्ट में आएगा, ठीक है। तो फाइव आपका यहाँ पर ऐड हो जाएगा। अब यहाँ से हमारी बैलेंसिंग थोड़ी सी बिगड़ जाएगी, ठीक है। इसकी इसका क्या हो जाएगा जीरो, इसका हो जाएगा आपका वन, पता है आपको, इसका हो जाएगा टू, तो यहीं पर रोक देंगे इसको। अब इसको यहाँ पर रोटेट करेंगे, ये कौन सी रोटेशन लग रही है इसमें, एल एल रोटेशन लग रही है, तो इसको हम किसकी तरफ रोटेट करेंगे, आपके क्लॉकवाइज रोटेट करेंगे। तो क्लॉकवाइज जैसे रोटेट करेंगे तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, ये जो एट नाइन और फिफ्टीन है इसको मैं यहाँ पर करके दिखाता हूँ। देखिए जो हमारा नाइन, ठीक है, इसमें हमें रोटेशन लगाना है तो इसको इस तरह से मूव करना है, रोटेट करना है, तो ये किस तरह से हो जाएगा, एट आपका यहाँ पर आ जाएगा, ठीक है, नाइन आ जाएगा आपका राइट में और फाइव आ जाएगा आपका यहाँ पर। इसी तरह से इसको हम यहाँ पर ऐड कर देंगे, ठीक है। तो आपका ये हो जाएगा फिफ्टीन और यहाँ पर हो जाएगा एट, यहाँ पर हो जाएगा आपका फाइव और यहाँ पर हो जाएगा आपका नाइन और यहाँ पर हो जाएगा देखिए ट्वेंटी, यहाँ पर हो जाएगा आपका सिक्सटीन और यहाँ पर हो जाएगा आपका थर्टी टू, ठीक है। परफेक्टली बैलेंस हो रखा है अभी ये, ठीक है। और यहाँ पर उसके बाद मुझे थ्री ऐड करना है और फिर फोर ऐड करना है, तो थ्री कहाँ पर ऐड होगा, देखिए थ्री आपका यहाँ पर ऐड हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद मुझे फोर को ऐड करना है, फोर आपका कहाँ पर ऐड होगा, फाइव के बाद थ्री आएगा और थ्री के बाद फोर आएगा, मतलब ये कहाँ पर ऐड होगा, इसके राइट में फोर, इस तरीके से। और यहाँ पर से हमारी बैलेंसिंग बिगड़ना खराब होगी, देखिए ये जीरो हो जाएगा, ठीक है, ये जीरो हो गया, ये कितना हो जाएगा माइनस का वन, ये कितना हो जाएगा यहाँ पर ये टू हो जाएगा, ठीक है। जब तक हम फोर को ऐड कर रहे थे तब तक हमारी बैलेंसिंग सही थी, क्योंकि यहाँ पर बिना फोर को ऐड करे हुए जब फोर ऐड नहीं था तो उस केस में बैलेंसिंग देखिए कितनी थी, उस केस में थी ज़ीरो, इस केस में थी वन, इस केस में थी वन, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर टू से वन माइनस हुआ, यहाँ पर कितना था वन टू थ्री, थ्री में से माइनस हुआ टू, तो यहाँ पर आ जाएगा वन, यहाँ पर हो जाएगा जीरो, यहाँ पर जीरो और यहाँ पर जीरो थी, ठीक है। और जैसे फोर ऐड किया तो यहाँ पर बैलेंसिंग आपकी ख़राब हो गई, फोर को ऐड करा यहाँ पर, ठीक है, तो यहाँ बैलेंसिंग खराब हो गई, ये हो गया जीरो, ये हो जाएगा वन, ये हो जाएगा आपका टू हो जाएगा। तो यहाँ पर इसमें कौन सा रोटेशन लग रहा है देखिए, सबसे पहले यहाँ पर है लेफ्ट में, फिर है राइट में, एल आर रोटेशन लग रहा है यहाँ पर, आर एल रोटेशन, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर मैं नेम जो पढ़ रहा हूँ नीचे से ऊपर को पढ़ रहा हूँ, आर एल रोटेशन लग रहा है। तो आर एल रोटेशन में देखिए क्या होगा, सबसे पहले इसको एंटी क्लॉकवाइज घुमाएंगे हम लोग, ठीक है, मान लीजिए यहाँ पर ये ऐसा है, तो यहाँ पर हम लोग क्या करते हैं, इसको पहले पहला रोटेशन जो होगा, पहला रोटेशन क्या होगा, एंटी क्लॉकवाइज होगा, तो ये क्या बन जाएगा फाइव फोर थ्री, ठीक है, पहला रोटेशन लगा जाए। दूसरा रोटेशन क्या होगा, क्लॉकवाइज रोटेशन होगा, तो फोर आ जाएगा ऊपर, फाइव आ जाएगा राइट में और थ्री आ जाएगा यहाँ पर लेफ्ट में, इस तरह से बन जाएगा ये, ठीक है। तो यहाँ पर इसके बाद यहाँ पर ये प्रोसेस चलेगी आपकी, ठीक है। तो यहाँ पर फिफ्टीन एट और इसके बगल में है नाइन, ठीक है, और यहाँ पर आपकी जो वैल्यू ऐड हो रही है वो हो रही है फोर, ठीक है, उसके राइट में फाइव और उसके यहाँ पर लेफ्ट में फोर थ्री और यहाँ पर आपका ट्वेंटी और सिक्सटीन और थर्टी टू, सिक्सटीन और यहाँ पर आ जाएगा आपका थर्टी टू। ये सब वैल्यू आपकी आ गई है। इसकी बैलेंसिंग चेक कर लीजिए, जीरो जीरो जीरो, यहाँ पर कितनी है टू और माइनस वन, यहाँ पर हो जाएगी वन, यहाँ कितनी है वन टू थ्री, ठीक है, और यहाँ पर कितनी है वन टू, तो यहाँ पर वन हो जाएगी इसकी बैलेंसिंग। यहाँ पर कितनी है जीरो है, यहाँ पर जीरो है और यहाँ पर जीरो है, ठीक है। तो ये आपका फोर और लास्ट में हमें नाइनटीन को ऐड करना है। अब नाइनटीन को ऐड कहाँ पर करेंगे, देखिए बैलेंसिंग मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। देखिए नाइनटीन डिलीट कर, नाइनटीन ऐड करना है तो फिफ्टीन के राइट में आएगा, ट्वेंटी के से लेफ्ट में, सिक्सटीन के राइट में आएगा यहाँ पर। देखिए अभी भी बैलेंसिंग नहीं बढ़ेगी, अगर देखिए जीरो ये हो जाएगा आपका माइनस का वन, ये हो जाएगा आपका वन गया वन आ जाएगा, यहाँ पर कितना जाएगा जीरो, यहाँ कितनी हाइट है वन टू थ्री है, यहाँ पर मैक्सिमम हाइट थ्री है तो ये तो जीरो है। यहाँ पर कितना है देखिए, यहाँ पर है आपका वन टू टू में से गया वन, यहाँ पर कितना है जीरो, ये है जीरो, ये है जीरो, तो अभी तो बैलेंस है हमारा, ठीक है। अब हम इसमें क्या करते हैं, एक दो नोड और ऐड करते हैं ताकि हमारे एक दो ऑप्शन और लग जाए। एटीन नोड भी ऐड कर रहा हूँ मैं यहाँ पर, इसको थोड़ा उठा के यहाँ कर लेते हैं, ऐसा कर लेते हैं। एटीन इसमें ऐड करूँगा तो यहाँ के एटीन यहाँ पर ऐड होगा, ट्वेंटी के लेफ्ट में, सिक्सटीन के राइट में और एटीन के लेफ्ट में, नाइनटीन के लेफ्ट में एटीन, ठीक है, यहाँ पर ये ऐड हो जाएगा। अब देखिए इसमें बैलेंसिंग बिगड़ जाएगी आपकी। अब देखते हैं कहाँ से कहाँ तक बैलेंसिंग बिगड़ रही है। सबसे पहले आपका जीरो हो जाएगा, ये ये कितना हो जाएगा आपका वन हो जाएगा, और ये कितना हो जाएगा आपका, ये हो जाएगा आपका माइनस का टू, ठीक है। यहाँ पर बैलेंसिंग बिगड़ रही है हमारी। और यहाँ पर क्या लग रहा है देखिए, पहले हम आए राइट में, फिर हम लेफ्ट में, एल आर रोटेशन लगा रहा हूँ इसमें मैं, ठीक है। तो पहला देखिए अगर ये इस तरह से होता तो यहाँ रोटेशन कैसी लगती, सबसे पहले जो रोटेशन लगेगी वो लगेगी आपकी क्लॉकवाइज रोटेशन। पहली रोटेशन लगी तो क्या बन गया ये सिक्सटीन।
और फिर दूसरी रोटेशन लगेगी, दूसरी रोटेशन लगेगी anti clockwise, anti clockwise rotation लगेगी, ठीक है। तो एंटी क्लॉकवाइज रोटेशन लगेगी तो क्या बन जाएगा ये 18, 16 और ये बन जाएगा आपका 19, ठीक है। अब देखिए फाइनल जो आउटपुट निकल के आएगा वो क्या निकल के आएगा, इसी को मैं कॉपी कर लेता हूँ, इसी में थोड़ा एडिट कर लूँगा, यहाँ इसको पेस्ट कर देते हैं। अभी डिलीशन का भी दिखाएंगे आपको, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए अभी यहाँ से ये चीज़ हट जाएगी पूरी, अब इसकी जगह क्या रिप्लेस हो जाएगा आपका 18, 16 और 19, ठीक है। ये हो गया, ये भी आपका पूरा परफेक्टली बैलेंस हो गया। यहाँ पर देखिए जीरो है, जीरो है बैलेंसिंग फैक्टर जीरो, यहाँ कितना होगा टू माइनस वन, यहाँ पर हो जाएगा वन, यहाँ पर है जीरो, यहाँ पर कितना हो जाएगा one two one two three है इसका हाइट मैक्सिमम, वन टू थ्री है इसकी हाइट मैक्सिमम, जीरो हो जाएगा। यहाँ कितना है आपका वन टू टू में से वन गया वन, यहाँ पर इसकी हाइट है जीरो, यहाँ पर इसकी है जीरो जीरो और जीरो, तो ये हमारा बैलेंस हो गया। अब हम देखिए डिलीट करना स्टार्ट करते हैं। कौन कौन सी नोड को डिलीट करेंगे, सबसे पहले मैं यहाँ पर डिलीट करता हूँ फाइव को, ठीक है। फिर मैं यहाँ पर डिलीट करूँगा एट को, फिर मैं यहाँ पर डिलीट करूँगा ट्वेंटी को, ठीक है। इनको पहले इन तीनों को डिलीट करते हैं पहले, फिर देखेंगे अगर कोई हमारा केस छूट जाएगा तो उसको भी ऐड कर लेंगे, ठीक है। सबसे पहले क्या करना पड़ेगा, डिलीट किया मैंने फाइव को, यहाँ पर फाइव को डिलीट करेंगे तो डायरेक्ट यहाँ से डिलीट हो जाएगा फाइव, ठीक है। तो मैं इसको कॉपी कर लेता हूँ, इसके बाद का प्रोसेस यहाँ से कर लेते हैं, ठीक है। ये फाइनल हमारा आउटपुट क्रिएट होकर आया है नोड ऐड करने के बाद। अब डिलीशन का कोड यहाँ से, डिलीशन का यहाँ से देखेंगे आगे को, ठीक है। सबसे पहले फाइव डिलीट होगा तो फाइव तो आराम से डिलीट हो जाएगा, ठीक है, डिलीट हो गया। अब डिलीट करने के बाद आपको क्या करना है, बैलेंस फैक्टर चेक करना है फटाफट। बैलेंस फैक्टर चेक करूंगा तो कितना हो जाएगा यहाँ पर जीरो, यहाँ कितना हो जाएगा वन, यहाँ कितना हो जाएगा वन टू, टू में से गया वन वन, यहाँ कितना है थ्री है मैक्सिमम हाइट और यहाँ पर कितनी है थ्री है, वन टू थ्री, तो यहाँ पर तो जीरो है, ठीक है। यहाँ पर कितना है वन टू है और यहाँ पर वन है, तो यहाँ पर वन हो जाएगा, यहाँ जीरो है, यहाँ जीरो है, यहाँ जीरो है, यहाँ पर जीरो है, तो बैलेंस हो रखा है फैक्टर भी, ठीक है, और नाइन का भी जीरो है, ठीक है। अब एक और मुझे वैल्यू ऐड करनी, डिलीट करनी है, वो है एट। अब देखिए इसको कैसे डिलीट करेंगे, जैसे हम बी एस टी में डिलीट करते हैं ना वैसे ही डिलीट करेंगे। अब बी एस टी में किस तरह से डिलीट करते हैं, देखिए देखिए delete a node in a B S T, जब मैंने आपको ये बताया था तो मैंने आपको दो वे बताए थे, एक इन ऑर्डर प्रीडिसेसर और एक इन ऑर्डर सक्सेसर, ठीक है। इन ऑर्डर प्रीडिसेसर में हम लोग क्या करते हैं, जैसे थर्टी टू नोड है, ठीक है, इसके चाइल्ड है दो, ठीक है, तो उस केस में क्या होता है, लेफ्ट सब ट्री होता है उसमें जो सबसे बड़ी वैल्यू होती है उसको इससे रिप्लेस कर देते हैं, ठीक है। और इन ऑर्डर सक्सेसर में क्या होता है, देखिए आप क्या करते हैं, जो आपका नोड डिलीट कर रहे हैं, ठीक है, उसके राइट में जो सबसे छोटा वैल्यू होता है उससे उसको रिप्लेस कर देते हैं। ये मैंने आपको बताया था बीएसटी में, ठीक है। लीफ होगी तो डायरेक्ट डिलीट हो जाएगा, नॉन लीफ है तो एक चाइल्ड है या दो चाइल्ड है उसमें ये कंडीशन आपकी लगती है, ठीक है। तो AVL tree में भी ऐसी होगा, AVL tree में एट है, इसके यहाँ पर चाइल्ड है आपके दो के दो चाइल्ड हैं, तो हम लोग क्या कर सकते हैं, या तो इन ऑर्डर सक्सेसर लगा सकते हैं तो या इन ऑर्डर प्रीडिसेसर लगा सकते हैं। तो यहाँ पर देखिए इन ऑर्डर प्रीडिसेसर मतलब क्या होगा, जो राइट में सबसे बड़ी वैल्यू होगी वो रिप्लेस कर देगी, ठीक है।
लगाता हूँ तो उस केस में यहाँ पर क्या होगा, फोर एट को रिप्लेस कर देगा, ठीक है। और अगर सक्सेसर लगाता हूँ तो नाइन रिप्लेस कर देगा, ठीक है। अब देखिए दोनों से करके दिखाता हूँ मैं आपको, एक बार प्रीडिसेसर से, ठीक है, और एक बार सक्सेसर से। देखिए दोनों में क्या होगा, इन ऑर्डर प्रीडिसेसर लगा रहा हूँ सबसे पहले, तो यहाँ पर देखिए किस तरह से बनेगा, यहीं पर बना देते हैं इसको फिफ्टीन, ठीक है, और इसकी जगह ले लेगा, ठीक है, नाइन इसके राइट में आ जाएगा और इसके लेफ्ट में आ जाएगा आपका थ्री, और यहाँ पर आ जाएगा आपका ट्वेंटी, और यहाँ पर आ जाएगा आपका एटीन, ठीक है, और यहाँ पर आ जाएगा आपका सिक्सटीन, ये है आपका नाइनटीन और ये आपका थर्टी टू। अभी बैलेंसिंग चेक कर लेंगे, zero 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 one two है यहाँ पर, वन टू थ्री है तो माइनस का वन है, यहाँ कितनी हो जाएगी वन टू, टू में से वन गया वन, यहाँ है जीरो, यहाँ पर है जीरो, यहाँ पर है जीरो, यहाँ पर है जीरो, अभी तो बैलेंस है। अब देखिए ये इन ऑर्डर प्रीडिसेसर करके आया है। अब देखिए अगर इन ऑर्डर सक्सेसर लगाऊंगा तो क्या होगा, ठीक, इस पहले में मत जाइएगा, थोड़ा जल्दबाजी में कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखिए क्या हो जाएगा, इन ऑर्डर सक्सेसर में जो राइट चाइल्ड का सबसे छोटा एलिमेंट होता है उससे उसको रिप्लेस करते हैं। अब इसमें नाइन ही है तो नाइन से इसको रिप्लेस कर देंगे, तो यहाँ पर हो क्या जाएगा ये फिफ्टीन, ठीक है, नाइन, इसके लेफ्ट में आ जाएगा फोर, उसके लेफ्ट में आ जाएगा थ्री, ठीक है, और यहाँ पर आ जाएगा राइट में ट्वेंटी, यहाँ पर आ जाएगा एटीन, और यहाँ पर आ जाएगा थर्टी टू, और यहाँ पर इसके लेफ्ट में आ जाएगा सिक्सटीन, यहाँ पर आ जाएगा आपका नाइनटीन, ठीक है। लेकिन यहाँ पर देखिए अगर मैं चेक करता हूँ इसका बैलेंस फैक्टर, तो यहाँ पर जीरो, यहाँ पर वन और यहाँ पर टू, यहाँ पर गलत आ रहा है। यहाँ पर एक कौन सा कंडीशन लग रही है, यहाँ पर एल एल कंडीशन लग रही है, तो यहाँ पर हम रोटेशन कर देंगे। रोटेशन अप्लाई करेंगे तो यहाँ पर कैसे अप्लाई करेंगे रोटेशन, आपका क्लॉकवाइज रोटेशन अप्लाई करेंगे। तो इसके बाद देखिए क्या होगा, ये चेंज हो जाएगा फिफ्टीन, यहाँ पर आ जाएगा ये फोर, और ये आपका स्क्वायर बन गया यहाँ पर फोर, और यहाँ पर आ जाएगा आपका नाइन, ये आफ्टर रोटेशन बनेगा, ठीक है, और ये आपका हो जाएगा थ्री, ठीक है, और यहाँ पर आपका ट्वेंटी, देखिए वही बन जाएगा जो यहाँ पर बना हुआ है। आप कोई भी कंडीशन लगा सकते हैं, प्रीडिसेसर भी लगा सकते हैं, सक्सेसर भी लगा सकते हैं। सिक्सटीन हो जाएगा और यहाँ पर नाइनटीन हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए दूसरा एलिमेंट मुझे क्या डिलीट करना था, दूसरा एलिमेंट मेरे को डिलीट करना है एट के बाद ट्वेंटी, ट्वेंटी डिलीट करना है। तो देखिए ट्वेंटी डिलीट करने के लिए, ठीक है, इसके चाइल्ड भी है मेरे पास, तो यहाँ पर मैं इसको दो तरीके से रिप्लेस कर सकता हूँ, एक इन ऑर्डर प्रीडिसेसर से मतलब नाइनटीन से, लेफ्ट के सब सबटा वाला एलिमेंट होगा उससे, और दूसरा राइट में तो सबसे छोटा एलिमेंट होगा जो कि हमारे केस में थर्टी टू है, ठीक है, बस उससे डिलीट कर सकता हूँ, बाकी किसी से डिलीट नहीं कर सकता हूँ। तो इस केस में देखिए मैं दोनों आपको लगा के दिखा देता हूँ। पहले मैं इन ऑर्डर प्रीडिसेसर लगा रहा हूँ, इन ऑर्डर प्रीडिसेसर लगाऊंगा तो क्या हो जाएगा, नाइनटीन को ट्वेंटी रिप्लेस कर देगा और ये डिलीट हो जाएगा। इसके लेफ्ट में आ जाएगा फोर, यहाँ पर आ जाएगा नाइन और यहाँ पर आ जाएगा थ्री, ठीक है, और फिर यहाँ पर कितना हो जाएगा, ये नाइनटीन इसको रिप्लेस कर देगा और यहाँ पर आ जाएगा एटीन, ठीक है, और यहाँ पर आ जाएगा सिक्सटीन, ठीक हो गया, और यहाँ पर आ जाएगा आपका थर्टी टू, ठीक है। बैलेंसिंग चेक करेंगे सबसे पहले, बैलेंसिंग क्या है इसकी, जीरो है, इसकी वन है, इसकी कितनी है टू और वन, वन है, इसकी कितनी है जीरो है, इसकी कितनी है वन टू थ्री, One two three maximum height, और यहाँ पर कितनी है, टू है मैक्सिमम हाइट, थ्री में से टू या माइनस वन, और यहाँ पर कितनी है जीरो, यहाँ पर कितनी है जीरो, यहाँ पर जीरो। तो ये हमारा बैलेंस है। अगर मैं इन ऑर्डर सक्सेसर लगाता, इन ऑर्डर सक्सेसर लगाता उस केस में क्या होता, थर्टी टू इसको रिप्लेस कर देता, ठीक है। फिर हम बैलेंसिंग चेक कर लेते हैं फिर से, थर्टी टू और यहाँ पर कितना था एटीन, यहाँ पर सिक्सटीन और यहाँ पर आपका नाइनटीन है। तो यहाँ पर आप बैलेंसिंग चेक करूँगा, देखिए मैं बैलेंसिंग इसकी जीरो है, इसकी जीरो है, इसकी जीरो है, इसकी कितनी है वन टू, टू में से जीरो गया टू, इसकी टू है। यहाँ पर हमारी गलती हो रही है, ठीक है। तो इसका मतलब क्या हुआ, ये क्या इसके लेफ्ट में है और इसकी ये क्या इसके राइट में है। तो इसमें कौन सी लग रही है, आर एल रोटेशन लग रही है। आर एल रोटेशन में क्या देखिए क्या होगा, अगर ये ऐसा होता सिर्फ, मान लीजिए अगर सिर्फ ऐसा होता तो इस केस में क्या होता, इसको मैं क्या करता रोटेट करता एंटी क्लॉकवाइज, तो उस केस में क्या बन जाता, ये आपका बन जाता थर्टी टू, नाइनटीन और एटीन, और फिर मुझे सेकंड रोटेशन लगानी पड़ती जो थी क्लॉकवाइज, ठीक है। तो ये क्या बन जाता नाइनटीन, नाइनटीन, एटीन और यहाँ पर बन जाता है थर्टी टू, ये बन जाता। तो वही चीज़ यहाँ पर से हम रिप्लेस कर देंगे, ठीक है, इस पूरे को। और यहाँ पर सिक्सटीन भी है चाइल्ड, ये भी ध्यान रखिएगा आप। तो यहाँ पर देखिए क्या होगा, फिफ्टीन आया, ठीक है, फिफ्टीन के लेफ्ट में आ गया फोर, फोर के लेफ्ट में आ गया थ्री, थ्री के राइट में आ गया नाइन, और फिफ्टीन के लेफ्ट में क्या हो जाएगा, अब ये रिप्लेस हो जाएगा इससे नाइनटीन, एटीन, थर्टी टू से नाइनटीन, यहाँ पर आ जाएगा एटीन और यहाँ पर आ जाएगा थर्टी टू, ठीक है, और इसका एक चाइल्ड था सिक्सटीन हो जाएगा यहाँ पर। अब देखिए बैलेंसिंग चेक कर लीजिए, बैलेंसिंग है जीरो वन और यहाँ पर कितनी है वन टू, टू में से वन गया वन, और यहाँ कितनी है वन टू थ्री, थ्री में से टू गया, यहाँ पर कितना है जीरो, थ्री में से टू गया वन आएगा यहाँ पर माइनस का वन, यहाँ कितना आएगा जीरो, यहाँ पर जीरो, यहाँ पर जीरो, ठीक है। अब देखिए मैं एक और एलिमेंट डिलीट कर देता हूँ, फिफ्टीन को डिलीट कर देता हूँ। यहाँ पर डिलीट में लिख देता हूँ मैं कि मैं फिफ्टीन को भी डिलीट कर रहा हूँ ताकि आपको ज़्यादा अच्छे समझ आए। फिफ्टीन को डिलीट करेंगे तो यहाँ पर देखिए इसके लेफ्ट चाइल्ड भी हैं, राइट चाइल्ड भी हैं। तो यहाँ पर देखिए इन ऑर्डर सक्सेसर भी लगा सकते हैं, प्रीडिसेसर भी लगा सकते हैं। तो पहले एक बार इन ऑर्डर सक्सेसर लगाते हैं। मैं यहाँ पर से इसको थोड़ा हटा देता हूँ, ये इसको मैंने यहाँ कर दिया और इसको मैं यहाँ से ये जो एरो है इसको यहाँ से कर देता हूँ यहाँ। और ये जो आपको पीडीएफ है हमारी गिटहब अकाउंट से मिल जाएगी और हमारे टेलीग्राम अकाउंट से मिल जाएगी। अब देखिए नेक्स्ट स्टेप में क्या होगा, फिफ्टीन को डिलीट करना है, यहाँ पर लगाता हूँ in order predecessor, in order PD लिख दिया मैंने, आप समझ जाएंगे, ठीक है। ये इन ऑर्डर प्रीडिसेसर लगाया तो क्या करना पड़ेगा, राइट में लेफ्ट में सबसे बड़ा एलिमेंट से रिप्लेस करूंगा इसको। तो यहाँ पर ये नाइन हो जाएगा यहाँ पर, और यहाँ पर ये हो जाएगा फोर, यहाँ पर ये हो जाएगा थ्री, ठीक है, और फिर यहाँ पर हो जाएगा आपका नाइनटीन, यहाँ पर हो जाएगा आपका एटीन, यहाँ पर हो जाएगा आपका सिक्सटीन और यहाँ पर आ जाएगा राइट में थर्टी टू। बैलेंसिंग चेक कर लेंगे, जीरो है इसकी, इसकी वन है और आपकी इसकी कितनी है टू और में से वन गया वन, और यहाँ पर इसकी कितनी है जीरो है, इसकी कितनी है वन टू थ्री, थ्री में से टू गया वन माइनस का, यहाँ पर कितना हो जाएगा, यहाँ पर इसकी वन है और यहाँ पर कितनी है इसकी, यहाँ पर कितनी है इसकी जीरो है, ठीक है। अभी हमारा बैलेंस है। अब मैं क्या करूँगा, इन ऑर्डर सक्सेसर से करके दिखाऊंगा, ठीक है। इन ऑर्डर सक्सेसर लगाया।
ये किससे रिप्लेस हो जाएगा, राइट में जो सबसे छोटा होगा 16 से, तो यहाँ पर 16, ठीक है, और यहाँ पर आ जाएगा 4, यहाँ पर हो जाएगा 3, यहाँ पर आ जाएगा आपका 9, यहाँ पर हो जाएगा आपका 19, यहाँ पर हो जाएगा आपका 18 और यहाँ पर हो जाएगा आपका 32। तो इस तरह से ये बैलेंस है। और देखने से लग रहा है पूरा बैलेंस है, तो चेक करने की जरूरत ही नहीं है बैलेंसिंग फैक्टर, या तो यहाँ पर बैलेंस है। तो दो ट्री हमारे बने, इन ऑर्डर सक्सेसर और प्रीडिसेसर से, दोनों तरीके से आप कर सकते हैं। मेन जो काम करना होता है वो बैलेंसिंग करना होता है। तो इस तरह से आप AVL tree में डिलीशन को परफॉर्म कर सकते हैं और यहाँ पर रोटेशंस को अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। क्या चीज़ ध्यान रखनी है डिलीट करते समय, ये चीज़ ध्यान रखनी है कि जो BST का रूल होता है इन ऑर्डर सक्सेसर प्रीडिसेसर वाला रूल लगेगा, उसका बैलेंसिंग चेक कर लेंगे। बैलेंसिंग जिस हिसाब से बिगड़ेगी उस हिसाब से रोटेशन अप्लाई कर देंगे। और रोटेशन आपको पता है किस तरह से करते हैं, चार ही हमारे रोटेशन होते हैं, L L, R R, L R और आर एल, ठीक है, वो आप अप्लाई कर लेंगे। इस वीडियो को रिपीट कर लीजिए अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम होती है तो, और इन क्वेश्चन को आप प्रैक्टिस कीजिए। यहाँ पर मैं छोटी सी रिक्वेस्ट आपसे करना चाहूँगा, हमारा एक दूसरा चैनल भी है CS Geeks 2.0, जहाँ पर हम आपके गेट के रिलेटेड सब्जेक्ट जो CSE में पूछे जाते हैं वो वहाँ पर कवर करते हैं। तो अगर आपको CSE के सब्जेक्ट्स पढ़ने में इंटरेस्ट है, जैसे डाटा स्ट्रक्चर हो गया, एल्गोरिथम हो गया, सी हो गया, डाटाबेस हो गया, ठीक है, कंप्यूटर ऑर्गेनाइजेशन हो गया, ठीक है, ऑपरेटिंग सिस्टम हो गया, वहाँ पर डिटेल में हम लोग वहाँ पर पढ़ा रहे हैं। और साथ ही साथ हम लोग आपके वहाँ पर गेट के क्वेश्चन भी सॉल्व करवा रहे हैं आपको, ताकि आपको और डिटेल में अच्छे से आपकी तैयारी हो सके और इंटरव्यू के लिए आप अच्छे से प्रिपेयर हो सकें। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो चैनल का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा और यहाँ पर आपको आई बटन पे भी फ्लैश हो रहा होगा, उस पर जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में इतने ही रखेंगे। Thank you watching, good bye, take care.